नमस्कार, श्रीमद् Valmiki Ramayan अखंड पाठ में स्वागत करती हूँ आप सबका। आज हम पढ़ेंगे एक सौ बारहवां अर्थात द्वादशाधिक शततमः सर्ग युद्धकांड से ही। आज के सर्ग में श्री राम करेंगे विभीषण का राज्याभिषेक और श्री रघुनाथ जी का हनुमान जी के द्वारा सीता के पास पहुंचेगा संदेश। तो चलिए प्रारंभ करते हैं आज का पाठ। ते रावण वधं दृष्ट्वा देवगन्धर्वदानवाः जग्मुः स्वैः स्वैर्विमानैस्ते कथयन्तः शुभाः कथाः। रावणस्य वधं घोरं राघवस्य पराक्रमं सुयुद्धं वानराणां च सुग्रीवस्य च मन्त्रितम् अनुरागं च वीर्यं च मारुतेर्लक्ष्मणस्य च पतिव्रतात्वं सीतायां हनुमति पराक्रमं कथयन्तो महाभागा जग्मुर्हृष्टा यथा गतम्। राघवस्तु रथं दिव्यमिन्द्रदत्तं शिखिप्रभम् अनुज्ञाप्य महाबाहुर्मातलिं प्रत्यपूजयत्। राघवेणाभ्यनुज्ञातो मातलिः शक्रसारथिः। तो देवता, गंधर्व और दानवगण रावण वध का दृश्य देखकर उसी की शुभ चर्चा करते हुए अपने अपने विमान से या यथास्थान लौट चुके हैं। रावण के भयंकर वध, श्री रघुनाथ जी के पराक्रम, वानरों के उत्तम युद्ध, सुग्रीव की मंत्रणा, लक्ष्मण और हनुमान जी की श्री राम के प्रति भक्ति, उन दोनों के पराक्रम, सीता के पातिव्रत्य तथा हनुमान जी के पुरुषार्थ की बातें कहते हुए वे महाभाग देवता आदि जैसे आए थे उसी तरह प्रसन्नता पूर्वक चले गए। इसके बाद महाबाहु भगवान श्री राम ने इंद्र के दिए हुए दिव्य रथ को, जो अग्नि के समान देदीप्यमान था, ले जाने की आज्ञा देकर मातली का बड़ा सम्मान किया। दिव्यं तं रथमास्थाय दिवमेवोत्पपात तस्मिंस्तु दिवमारूढे सरथे रथीनां वरः राघवः परमप्रीतः सुग्रीवं परिषस्वजे। परिष्वज्य च सुग्रीवं लक्ष्मणेनाभिवादितः। पूज्यमानो हरिगणैराजगाम बलालयम्। अथोवाच स काकुत्स्थः समीपपरिवर्तिनं सौमित्रिं सत्त्वसम्पन्नं लक्ष्मणं दीप्ततेजसं विभीषणमिमं सौम्य लङ्कायामभिषेचय। अनुरक्तं च भक्तं च तथा पूर्वोपकारिणम्। एष मे परमः कामो यदि मम रावणानुजम्। तब इंद्र सारथी मातली श्री रामचंद्र जी की आज्ञा से उस दिव्य रथ पर बैठकर पुनः दिव्य लोक को ही चले गए। मातली के रथ सहित देवलोक को चले जाने पर रथियों में श्रेष्ठ श्री राम ने बड़ी प्रसन्नता के साथ सुग्रीव को हृदय से लगा लिया। सुग्रीव का आलिंगन करने के पश्चात जब उन्होंने लक्ष्मण की ओर दृष्टि डाली, तब लक्ष्मण ने उनके चरणों में प्रणाम किया। फिर वानर सैनिकों से सम्मानित हो वे सेना की छावनी पर लौट आए। वहां आकर रघुनाथ जी ने अपने समीप खड़े हुए बल एवं उद्दीप्त तेज से संपन्न सुमित्रानंदन लक्ष्मण से कहा, सौम्य, अब तुम लंका में जाकर इन विभीषण का राज्याभिषेक करो, क्योंकि ये मेरे प्रेमी भक्त तथा पहले उपकार करने वाले हैं। हे सौम्य, मेरी ये बड़ी इच्छा है कि रावण के छोटे भाई इन विभीषण को मैं लंका के राज्य पर अभिषिक्त देखूं। लंकायाम सौम्य पश्येयमभिषिक्तं विभीषणम्। एवमुक्तस्तु सौमित्री राघवेण महात्मना। तथेत्युक्त्वा सुसंहृष्टः सौवर्णं घटमाददे। तं घटं वानरेन्द्राणां हस्ते दत्त्वा मनोजवान्। व्यादिदेश महासत्त्वां समुद्रसलिलं तदा। अतिशीघ्रं ततो गत्वा वानरास्ते मनोजवाः।
आगतास्तु जलं गृह्य समुद्राद्वानरोत्तमाः। ततस्त्वेकं घटं गृह्य संस्थाप्य परमासने। घटेन तेन सौमित्रिरभ्यषिञ्चद् विभीषणं लङ्कायां रक्षसां मध्ये राजानं रामशासनात्। विधिना मन्त्रदृष्टेन सुहृद्गणसमावृतम्। अभ्यषिञ्चस्तदा सर्वे राक्षसा वानरास्तथा। तब महात्मा श्री रघुनाथ ने जब इच्छा प्रकट की कि वो विभीषण को राज्य पर अभिषिक्त देखना चाहते हैं, तो उनके ऐसा कहने पर सुमित्रा कुमार लक्ष्मण को बड़ी प्रसन्नता हुई। उन्होंने बहुत अच्छा कहकर सोने का घड़ा हाथ में लिया और उसे वानर यूथपतियों के हाथ में देकर उन महान शक्तिशाली तथा मन के समान वेग वाले वानरों को समुद्र का जल ले आने की आज्ञा दी। वे मन के समान वेगशाली श्रेष्ठ वानर तुरंत ही गए और समुद्र से जल लेकर लौट आए। तदनंतर लक्ष्मण ने एक घट जल लेकर उसे उत्तम आसन पर स्थापित कर दिया और उस घट के जल से विभीषण का वेदोक्त विधि के अनुसार लंका के राजपद पर अभिषेक किया। यह अभिषेक श्री रामचंद्र जी की आज्ञा से हुआ था। उस समय राक्षसों के बीच में सुहृदों से घिरे हुए विभीषण राज सिंहासन पर विराजमान थे। लक्ष्मण के बाद सभी राक्षसों और वानरों ने भी उनका अभिषेक किया। प्रहर्षमतुलं गत्वा तुष्टुवु राममेव हि तस्यामात्या जह्यिशिरे भक्ता ये चास्य राक्षसाः। दृष्ट्वाभिषिक्तं लङ्कायां राक्षसेन्द्रं विभीषणं राघवः परमां प्रीतिं जगाम सह लक्ष्मणः। स तद्राज्यं महत्प्राप्य रामदत्तं विभीषणः सान्त्वयित्वा प्रकृतयस्ततो रामम् उपागमत्। दध्यक्षतान्मोदकांश्च लाजाः सुमनस्तथा आजह्रुरथ संहृष्टाः पौरास्तस्मै निशाचराः। स तान् गृहीत्वा दुर्धर्षो राघवाय न्यवेदयत्। मङ्गल्यं मङ्गलं सर्वं लक्ष्मणाय च वीर्यवान्।
तो सबने, लक्ष्मण ने, वानरों ने, श्री राम ने, सबने मिलकर विभीषण का अभिषेक कर दिया है। वे अत्यंत प्रसन्न होकर श्री राम की ही स्तुति कर रहे हैं। राक्षस राज विभीषण को लंका के राज्य पर अभिषिक्त देख उनके मंत्री और प्रेमी राक्षस भी बहुत प्रसन्न हैं। साथ ही लक्ष्मण सहित श्री रघुनाथ जी को भी अत्यधिक प्रसन्नता का अनुभव हो रहा है। श्री रामचंद्र जी के दिए हुए उस विशाल राज्य को पाकर विभीषण अपनी प्रजा को सांत्वना दे श्री रामचंद्र जी के पास आए। उस समय हर्ष से भरे हुए नगर निवासी निशाचर विभीषण को अर्पित करने के लिए दही, अक्षत, मिठाई, लावा और फूल लाए। दुर्धर्ष पराक्रमी विभीषण ने वे सब मंगल जनक मांगलिक वस्तुएँ लेकर श्री राम और लक्ष्मण को भेंट कर दी। कृतकार्यं समृद्धार्थं दृष्ट्वा रामो विभीषणं प्रतिजग्राह तत्सर्वं तस्यैव प्रतिकाम्यया। ततः शैलोपमं वीरं प्राञ्जलिं प्रणतं स्थितम् उवाचेदं वचो रामो हनुमन्तं प्लवङ्गमम्। अनुज्ञाप्य महाराजमिमं सौम्य विभीषणं प्रविश्य नगरीं लङ्कां कौशलं ब्रूहि मैथिलीं वैदेह्यै मां च कुशलं सुग्रीवं च सलक्ष्मणम्। आचक्ष्व वदतां श्रेष्ठ रावणं च हतं रणे। प्रियमेतदिहाख्याहि वैदेह्यास्त्वं हरीश्वर। प्रतिगृह्य तु सन्देशमुपावर्तितुमर्हसि। तो श्री रघुनाथ जी ने विभीषण को कृतकार्य एवं सफल मनोरथ देख उनकी प्रसन्नता के लिए ही उन सब मांगलिक वस्तुओं को ले लिया। तत्पश्चात उन्होंने हाथ जोड़कर विनीत भाव से खड़े हुए पर्वताकार वीर वानर हनुमान जी से कहा, सौम्य, तुम इन महाराज विभीषण की आज्ञा से लंका नगरी में प्रवेश करके मिथिलेश कुमारी सीता से उनका कुशल समाचार पूछो। साथ ही उन विदेह राजकुमारी से सुग्रीव और लक्ष्मण सहित मेरा कुशल समाचार निवेदन करो। हे वक्ताओं में श्रेष्ठ हरीश्वर, तुम वैदेही को यह प्रिय समाचार सुना दो कि रावण युद्ध में मारा गया। तत्पश्चात उनका संदेश लेकर लौट आओ।
इस प्रकार श्री राम भेज रहे हैं हनुमान जी के हाथ सीता को संदेश। और इसके साथ ही हम श्री वाल्मीकि निर्मित आर्ष रामायण आदि काव्य के युद्ध कांड में 112वां सर्ग पूरा करते हैं। इत्यार्षे श्रीमद् रामायणे वाल्मीकिये आदिकाव्ये युद्धकांडे द्वादशाधिकशततमः सर्गः। ॐ श्री सीतारामचन्द्राभ्यां नमः।